प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, आज की इस वीडियो में मैं यहां पे बात करने वाला हूं आपका ANM बहाली पर जो है बिहार सरकार का एक टिप्पणी दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि ANM बहाली पर जो है सुप्रीम कोर्ट जाएगी बिहार सरकार। ये अपडेट यहाँ पे जो है हिंदुस्तान पेपर में जो है आपका दिया गया है, जिसमें बताया गया है राज्य में दस हज़ार सात सौ नौ पोस्ट जो है निकाला गया था ANM के लिए, जिसमें हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने इस मामले पर विधि विभाग और महाधिवक्ता से राय ले ली है। जल्द ही सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर एसएलपी दायर की जाएगी। ANM बहाली एकेडमिक कोर्स के अंकों के आधार पर करने की हाई कोर्ट का एकल पीठ के फैसले को डबल बेंच ने भी बरकरार रखा था। कोर्ट ने कहा था कि ANM की बहाली बिहार महिला एवं स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM कैडर नियमावली 2018 के नियमित नियम सात के तहत होगी। दस हज़ार सात सौ नौ ANM की नियुक्ति प्रक्रिया 2022 में शुरू हुई थी। चयन प्रक्रिया ANM नियमावली 2018 के आधार पर तय की गई थी। इसके अनुसार बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से अभ्यर्थियों का चयन अर्जित प्राप्तांक के आधार पर किया जाना था, यानी मार्क्स बेसिस पे सिलेक्शन जो है आपका किया जाना था। बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने जो है 19 सितंबर 2023 को पूर्व के विज्ञापन में परिवर्तन कर दिया था। ये यहाँ पे जो है अपडेट दिया गया है। बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.